नमस्कार दोस्तों, Radha Suman ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं अपनी वीडियो में poha. ये हमने गुजराती poha बनाया है। ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता है और ये मेरे बेटे का फेवरेट नाश्ता है, उसे बहुत पसंद आता है। और हमने लिया है एक कटोरी poha और एक कटोरी पोहे को हम अब भिगो लेंगे। और ये हमने छलनी में डाल दिया है और इसके नीचे हमने रख दी है परात और इसे पानी से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर भिगो देंगे। इसमें अच्छी तरह से भिगो देंगे। और ये हमारा नीचे पानी निकल रहा है और ये हमारा भीग चुका है। अब इसे हम 30 मिनट्स के लिए रख देंगे। और ये हमारा भीग चुका है। अब हम इसमें दोबारा पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से भिगो और भी पानी लगा देंगे। और इसके लिए हमने लिया है ये सामान, जिसके लिए लिया हमने एक नींबू, ये हमारा कड़ी पत्ता है, ये हमारी प्याज है और ये हमारी सॉल्टेड नम मूंगफली है और ये हमारी नॉर्मल मूंगफली है और ये हरी मिर्च। और इन्हें हम कढ़ाई में डाल लेंगे। कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया है और ये तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। और इसमें डालेंगे हम राई और प्याज। राई और प्याज को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और ये हमने डाल दिया साथ ही इसमें कड़ी पत्ता और ये हमारी एक हरी मिर्च है, इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, लेकिन मूंगफली से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। सॉल्टेड मूंगफली और नॉर्मल मूंगफली हमने दोनों को ही डाला है, दोनों का टेस्ट अलग-अलग होता है। और इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और ये जो हमारा poha है इसमें हम नीचे ही मसाले मिला देंगे। ये हमने हल्दी डाल दी थी और इसमें अब हम हाथ से ही नमक डाल देंगे और ये हमारा इसे भी नीचे हम अच्छी तरह से मिला देंगे। और ये एक चम्मच हमारी चीनी है और इसको भी हम अच्छी तरह से मिला देंगे। और इसी में हमने नींबू निचोड़ दिया है और इसको भी हम अच्छी तरह से मिला देंगे। और ये हमारा मिल चुका है और यहाँ हमारी मसाले हो चुके हैं। और अब हम इसे इसमें डालकर चलाएंगे अच्छी तरह से, जिससे हमारी भाप लग जाए।
और ये हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं स्वाद अनुसार और इसका टेस्ट बहुत दुगना बढ़ जाता है। और ये हमारी किशमिश है। इसमें हमने चीनी भी डाली थी और जिससे ये खट्टा मीठा फ्लेवर देता है। और इसमें हम 10 मिनट भाप लगा देंगे और ये हमारा poha तैयार हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share, comment and subscribe. Thank you for watching this video. सभी को मेरी राधे राधे।